अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. आज के इस वीडियो में capital smart city में जो आपको एक्सेस वन रोड मिलता है, एक्सेस वन रोड जो है वो 180 फीट वाइड रोड है, जिसकी एंट्रेंस बनती है चक्री रोड से और जिसकी कनेक्टिविटी मेन 400 फुट रोड से होती है। बीच में एक ब्रिज भी आता है जिस ब्रिज की लेंथ है 300 फीट और जिसकी विड्थ है 110 फीट। उस ब्रिज के हवाले से आपको अपडेट करूँगा। इस एक्सेस वन रोड की इंपॉर्टेंस इस लिहाज से भी बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये दो जो पब्लिक रोड्स हैं जिसमें से एक M M two Lahore Islamabad motorway और दूसरा चक्री रोड धमियाल रोड, उसको कनेक्ट करता है। तो capital smart city के सेंटर से गुजरता हुआ, गोल्फ कोर्स के साथ से गुजरता हुआ, इसके अलावा overseas prime district, executive district और ओवरसीज़ सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट को जाकर टच करता है। इसलिए इस रोड की भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। रिसेंटली capital smart city की तरफ से यहाँ पे इस रोड पे, एक्सेस वन रोड पे मेन आठ मरला और चार मरला कमर्शियल प्लॉट लॉन्च किए गए थे डेढ़ साल के payment plan पे, और सोसाइटी की तरफ से ये कमिटमेंट की गई थी कि आपको छः महीने के अंदर पोजेशन ऑफर हो जाएगा। और सोसाइटी की तरफ से इसकी अर्जेंसी का आप इस बात से आइडिया लगा लें कि सिर्फ दो महीने के अंदर अंदर सोसाइटी ने इन लेक व्यू कमर्शियल प्लॉट्स का पोजेशन ऑफर कर दिया है, जो कि इस रोड के ऊपर लोकेटेड है। आगे जाके चार सौ फीट रोड से कनेक्ट होता है, राइट साइड पर आपका गोल्फ कोर्स है और लेफ्ट साइड पर आपके लेक व्यू कमर्शियल है, opposite to block B, executive block, block B. और ब्लॉक बी में जो है इस वक्त पोजेशन अवेलेबल है, लेकिन बहुत ज़्यादा इस पे मेंबर्स की तरफ से अभी तक पोजेशन अप्लाई नहीं किया गया, जिसकी मेन रीज़न जो थी वो ये एक्सेस रोड वन का कंप्लीट ना होना था। अब चूँकि इस रोड की काफ़ी हद तक कंप्लीशन कंप्लीशन हो चुकी है और इस कंप्लीशन के साथ साथ आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि आपको यहाँ पे बहुत तेज़ी से executive block के साथ जो एडजेसेंट एरिया है वहाँ पे आपको मेंबर्स की तरफ से पोजेशन लेके कंस्ट्रक्शन होती हुई नजर आएगी। अभी जो स्क्रीन पर आप व्यू देख रहे हैं ये सारा गोल्फ कोर्स का व्यू और जो गोल्फ कोर्स के साथ आपको स्ट्रक्चर बने हुए नजर आ रहे हैं ये गोल्फ कोर्स की मेंटेनेंस बिल्डिंग है और मेंटेनेंस बिल्डिंग के साथ साथ capital smart city के पीटर हाइडाइन के डिज़ाइन किए हुए गोल्फ कोर्स के इस टाइम एट होल्स ऐसे हैं जिनका पोजेशन, जिनका कंप्लीशन कह लें within twenty twenty three, second quarter of twenty twenty three यानी कि जून दो हज़ार तेईस में उन आठ होल्स की कंप्लीशन हो जाएगी और साथ साथ फिर बाकी होल्स पे काम होता रहेगा। लेकिन मेन आठ होल्स ऑपरेशनल होने के बाद वहाँ पे एटलीस्ट मेंबर्स जो हैं वो गोल्फ कोर्स खेल सकेंगे, गोल्फ कोर्स में जाके गोल्फ खेल सकेंगे, तो ये एक अच्छी बात है। ओवरऑल आपको ये इस पूरे एरिया का मकसद दिखाने का मकसद ये है एरियल फुटेज से कि आप लोगों को जिन मेंबर्स की इन्वेस्टमेंट है इस ब्लॉक में तो उनको काफ़ी हद तक इसका आइडिया मिल सके कि आज की डेट में उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है। अब मैं 400 फीट रोड से टुवर्ड्स चक्री रोड जाऊंगा तो आपको बीच में काफ़ी हद तक एक अच्छा आइडिया मिल जाएगा। ये सेंटर में आपको जो कंस्ट्रक्शन होती नज़र आ रही है रोड के दरमियान में, इस बेसिकली का मतलब इस कंस्ट्रक्शन का मकसद ये है कि दोनों साइड पे यानी कि चार सौ फीट रोड के उस तरफ भी कुछ एरिया ऐसा था जो जहाँ पे ऑलरेडी नेचुरल लेक टाइप या कह लें कि पॉन्ड बना हुआ था, उसके पानी को, बरसाती पानी को दूसरे एक ऐसा एरिया जो लेक व्यू कमर्शियल की बैक साइड पे कुछ लेक्स हैं या कुछ छोटे अब कह लें कि वाटर रिजर्वायर्स हैं, उनके साथ कनेक्टिविटी के लिए ये एरिया इस्तेमाल होगा। राइट साइड पे सिर्फ लेक व्यू कमर्शियल की लोकेशन है जिसका आपको नज़र आ रहा है कि तकरीबन अंडरग्राउंड जो काम है वो हो रहा है, लेकिन फिर भी सोसाइटी की तरफ से इसका पोजेशन ऑफर हो चुका है। अब एक और बात मेंबर्स ने अक्सर बात करते हैं कि उस दिन मैंने एक वीडियो बनाई थी डी और ई ब्लॉक की, ओवरसीज़ प्राइम की, तो उसमें किसी मेंबर ने कमेंट किया हुआ था कि रोड्स, ये प्लॉट्स अभी तक तैयार नहीं है, फिर भी इनका पोजेशन कैसे ऑफर हो जाता है? तो सोसाइटी की तरफ से जो लैंड क्लियर होती है, जिसकी डेवलपमेंट स्टार्ट होती है, सोसाइटी की तरफ से ओपन चैलेंज होता है कि आप पोजेशन इसका अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है एक स्ट्रीट पे एक आधा मेंबर ही पोजेशन अप्लाई करता है और उस पोजेशन के भी 90 से 120 डेज़ के बाद उसको पोजेशन लेटर मिलता है। यानी पोजेशन अगर आप अप्लाई करते हैं, आज आपका प्लॉट मुकम्मल हंड्रेड परसेंट पोजेशनेबल है और आप उस पर कंस्ट्रक्शन का आगाज़ करते हैं, तो आपको सिर्फ पोजेशन के प्रोसेस के लिए तीन से चार महीने का टाइम चाहिए होता है, जिसमें सबसे पहला रूल ये होता है कि आपने जगह का उस एरिया का सॉइल टेस्ट करवाना होता है। सॉइल टेस्ट की रिपोर्ट के बाद आपको आइडिया मिल जाता है कि आपने उसकी बेस या राफ्ट कैसी रखनी है, यानी कि आपने उसमें कितनी फिलिंग करनी है या कितनी उसमें आपने जितनी अंडरग्राउंड काम होगा सारा कुछ वो सॉइल टेस्ट की रिपोर्ट से सामने आ जाता है। अब चूँकि स्मार्ट सिटी की टेरेन ऐसी है, कुछ जगह से बहुत अच्छी एलिवेशन है, कटिंग है, हाइट है और कुछ जगह पे डिप्रेशन है, तो जाहिर सी बात है कि सॉइल टेस्ट के रिजल्ट के बाद ये चीज़ जज होती है कि यहाँ पे कंस्ट्रक्शन जो होगी वो किस तरह से होगी, आया पाइलिंग रिक्वायर्ड होगी या नहीं होगी, या अंदर अंडरग्राउंड बेस बनाना रिक्वायर्ड होगा या नहीं होगा। इस हवाले से तमाम चीज़ें सॉइल टेस्ट रिपोर्ट के बाद आती हैं। नंबर वन। नंबर टू, जब पोजेशन अप्लाई करते हैं तो आपको एक जो सोसाइटी के बायलॉज के मुताबिक या रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के बायलॉज के मुताबिक एक मैप तैयार करना होता है। मैप से मुराद ये है कि आपने उस प्लॉट की जो बायलॉज के मुताबिक जो कंस्ट्रक्शन होती है, यानी कि आपने उसके मैप में ये चीज़ें शो करनी होती हैं कि हाँ ये बायलॉज के बिल्कुल मुताबिक है, उसकी स्ट्रक्चर ड्राइंग, उसकी आर्किटेक्चरल ड्राइंग्स, ये आर डी ए से अप्रूवल चाहिए होता है इनका, तो जिसके लिए आपको थोड़ा सा टाइम रिक्वायर्ड होता है। अब एक कनाल का रेजिडेंशियल प्लॉट को बंदा पोजेशन अप्लाई करता है तो उसकी रेशियो है सेवेंटी थर्टी, यानी seventy percent area covered and thirty percent area open, और उसमें जो रेशियो होती है floor area ratio that is one ratio two. तो आपने उसमें फ्लोर एरिया रेशियो को मद्देनजर रखते हुए उस मैप की ड्राइंग्स को पहले अप्रूवल के लिए जमा करवाना होता है। अप्रूवल के लिए जमा करवाने के बाद आपको उसका अप्रूवल मिलता है और उसके बाद आप उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये ओवरऑल प्रोसेस होता है जिसमें तीन से चार महीने का टाइम रिक्वायर्ड होता है। तो जिन मेंबर्स का भी ज़ाहिर सी बात है overseas prime में प्लॉट है, तो वो अपने मेंबर्स अगर पोजेशन आज अप्लाई करते हैं तो तीन चार महीने बाद जब उनको पोजेशन मिलेगा उस वक्त हर चीज़ उनकी मुकम्मल लैंडस्केपिंग भी मुकम्मल हो चुकी होगी। अब सोसाइटी का जो मेन पोजेशन वहाँ पर ऑफर होता है जहाँ पर अंडरग्राउंड काम मुकम्मल हो जाता है, लैंड प्रोक्योर्ड होती है और वहाँ पर सिर्फ रोड का काम रह जाता है, या रोड कह लेंगे जिसकी मेन कनेक्टिविटी होती है वो रहती होती है, बाकी तमाम काम मुकम्मल हो चुके होते हैं। तो अभी लेफ्ट साइड पर आपको जो executive block बी नजर आ रहा है, इस वक्त सोसाइटी की तरफ से इसका पोजेशन ऑफर किए हुए तकरीबन सवा साल का टाइम गुजर चुका है, लेकिन मेंबर्स की तरफ से अभी तक यहाँ पे एज सच कंस्ट्रक्शन स्टार्ट नहीं की गई। executive block बी में कंस्ट्रक्शन ज़रूर हो रही है, बट सिर्फ उन प्लॉट्स पे जिन पे सोसाइटी इटसेल्फ विलास कंस्ट्रक्ट करके बेच चुकी है, या कुछ विलास ऐसे हैं जो लेटर स्टेज पे सेल किए जाएंगे, जिसमें स्पेसिफिकली पाँच मरला के विलास हैं, इसके अलावा किसी दूसरी कैटेगरी के विलास यहाँ पे नहीं है। इसके अलावा executive block बी में चार मरला कमर्शियल प्लॉट्स हैं जो कि मेन मेन इस एक्सेस वन रोड के साथ ही एडजेसेंटली वाक़ हैं और सामने जाके लेक व्यू कमर्शियल है। इन लेक व्यू कमर्शियल की अच्छी बात यह है कि ये मेन गोल्फ कोर्स फेसिंग है, यानी अगर आपने आठ मरला कमर्शियल प्लॉट खरीदा हुआ है गोल्फ कोर्स फेसिंग, तो अगर आप वहाँ पे कोई भी चीज़ कंस्ट्रक्ट करते हैं स्पेसिफिकली, अगर आप कोई फूड के आउटलेट खोलते हैं या इटसेल्फ कोई अपार्टमेंट बनाते हैं, तो उस अपार्टमेंट का आपको व्यू जो मिलेगा वो गोल्फ कोर्स व्यू होगा, तो वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी रीजनेबल कॉस्ट में आपको प्लॉट जो है three point two five crore, अगर आप देखें एटीन हंड्रेड स्क्वायर फीट का एरिया, तो आपको बड़ा अच्छा रीजनेबल प्लॉट के रेट मिलते हैं इस लोकेशन के लिहाज से।
तो फ्यूचर में जाके मोस्ट प्रॉब्ली जितने सेल्स पार्टनर के ऑफिस वगैरह होंगे वो इसी रोड रोड के लेफ्ट साइड पे वाक़ होंगे और सोसाइटी का जो अपना हेड ऑफिस है वो इस गोल्फ कोर्स के दूसरी साइड होगा। तो ये ओवरऑल एक मेरी अजम्पशन है कि यहाँ पे ऐसे जाके फ्यूचर में होगा, लेकिन let's see इसमें क्या होता है। अभी फॉर द टाइमिंग जो फुटेज देख रहे हैं ये वही एक्सेस वन रोड की है जो overseas prime वन से चक्री रोड से कनेक्ट करते हुए जब आप overseas prime वन में एंटर होते हैं, राइट साइड पे जी ब्लॉक, उसके साथ ही adjacent H block, opposite side पे जे ब्लॉक और के ब्लॉक, और उससे आगे एक्सेस लेते हुए आप ब्रिज तक आते हैं, executive block के ब्रिज तक। और ब्रिज को जैसे ही क्रॉस करते हैं उसके अपोजिट साइड पे आगे दूसरी ट्रेन शुरू हो जाती है। अब मैं गूगल अर्थ लोकेशन पे तमाम चीज़ें आपको एक्सप्लेन करता हूँ, बाकी जो वीडियो के एंड पे मैं तमाम डिटेल्स दोबारा रिपीट कर दूंगा। तो हम स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो है वो इस रोड के हवाले से है। इस रोड का मैं ओवरऑल आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि इस रोड की इंपॉर्टेंस किस लिहाज से है। अब बहुत सारे लोग ये भी सवाल करते हैं कि जो capital smart city में एक चक्री रोड जो पब्लिक रोड है उसका ऑपोजिट साइड पे जो 400 फीट रोड है उसको क्रॉस करते हुए आप interchange तक जाते हैं तो उसका डिस्टेंस का लोकेशन कितना, लोकेशन का डिस्टेंस कितना बनता है। तो सबसे पहले तो वही मेजर कर लेते हैं कि ओवरऑल आपको जो डिस्टेंस मेजर करना पड़ता है from interchange to access one road वो कितना बनता है। ये एक्सेस वन रोड का मैप है सारा। 6.30 किलोमीटर जो है दोनों के दरमियान में डिफरेंस है या डिस्टेंस बनता है ओवरऑल। मैं मास्टर प्लान को थोड़ा लाइट कर दूं ताकि आपको तमाम चीज़ें क्लियर नज़र आ सकें। अब ये एक्सेस वन रोड से कनेक्टिविटी के लिए ये वाला रूट इस्तेमाल होगा फ्यूचर में। फॉर द टाइमिंग आपको गूगल अर्थ पे भी नज़र आ रहा है किस एरिया में कितनी ब्राउनिंग हुई है, किस पार्ट में कितना काम हुआ है। अभी फॉर द टाइमिंग जो एक्सेस वन रोड है जिस पे भी आजकल ज़्यादा काम हो रहा है वो ये वाला ये वाली प्रीमिसेस बनती हैं जहाँ पे भी आपको कर्सर नज़र आ रहा है। तो इस एरिया के तकरीबन तमाम चीज़ें ऐसी हैं जिनका तमाम का तमाम एरिया पोजेशनेबल हो चुका है, यानी कि इस एरिया में कंस्ट्रक्शन या मेन रोड की जो ड्राइंग्स हैं वो मुकम्मल हो चुकी हैं। अब एक दूसरा रूट भी बनता है चक्री रोड से लेके एक्सेस वन रोड का, मैं वो भी आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूँ। ये ओवरसीज़ ईस्ट के थ्रू है। दूसरा जो पिछला रूट था वो executive block के साथ से एडजस्टेंट है और ये ओवरसीज़ ईस्ट से होता हुआ overseas prime, overseas prime से आगे मेन एग्जिट रोड। तो ये जो रास्ता ये ज़्यादा शॉर्ट बनता है, इस रोड का डिस्टेंस बनता है 5.75 किलोमीटर। एक तरफ 6 पॉइंट समथिंग किलोमीटर का डिस्टेंस है और दूसरी तरफ 5.5 समथिंग किलोमीटर का डिस्टेंस है। तो ये आपको दो एक्सेस रोड मिलते हैं जिससे आप कनेक्टिविटी ले सकते हैं 400 फीट रोड की और sorry main M two interchange की चक्री रोड के साथ। अब मैं दोबारा से वापस आता हूँ वीडियो पे कि जिसमें हमने आज की वीडियो का मेन टॉपिक था वो एक्सेस वन रोड था। इस पॉइंट से अगर आप चक्री रोड से एंटर होते हैं, मैं मैं आपको लाइट कर दूँ, इस पॉइंट से आप एंटर होते हैं तो अभी ये गूगल अर्थ पे तो ड्राइंग इस तरह क्लियर नहीं है, लेकिन ये सारा एरिया जो है इस वाले एरिया में सिर्फ थोड़ा सा ये पार्ट है जो ब्राउन नहीं हुआ, बाकी तमाम का तमाम पार्ट आपने देख लिया कि यहाँ पे ऑलरेडी ब्राउनिंग हो चुकी है। और इनफैक्ट इस ब्रिज से आगे इस पार्ट तक ये 400 फीट रोड है, इस पार्ट तक मुकम्मल कारपेटिंग भी काफ़ी हद तक मुकम्मल हो चुकी है। सिर्फ ये एक छोटा सा पार्ट खाली है जहाँ पे ज़ाहिर सी बात है सोसाइटी की तरफ से अभी वो काम किया जा रहा है, क्योंकि इस वाटर बॉडी को इस वाटर बॉडी के साथ कनेक्ट करने के लिए और इस वाटर बॉडी के साथ कनेक्ट करने के लिए ये यहाँ पे कंस्ट्रक्शन की जा रही है। लेकिन एनी केस अभी आगे देखते हैं कि फ्यूचर में जाके इस रोड को कितना जल्दी कंप्लीट किया जाता है। लेकिन रिसेंट कुछ टाइम में, कुछ वीक्स में, कुछ मंथ्स में सोसाइटी की तरफ से इस रोड की तरफ काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया है और अभी जो नई लैंड प्रोक्योर हुई है मोस्ट प्रॉब्ली वो इस एरिया में बनती है, दो से ढाई हज़ार कनाल। तो ये जो executive block की लैंड का इशू था ये भी काफ़ी हद तक रिजॉल्व हो गया है। तो आपको executive block के मेंबर्स को भी आने वाले दिनों में बड़ी अच्छी खुशखबरियाँ मिलेंगी रिगार्डिंग capital smart city. इस रोड की इंपॉर्टेंस की अगर बात करें एक्सेस वन रोड की, तो इसकी चार साइड्स की बात करें, नॉर्थ साइड पे से गोल्फ कोर्स लोकेटेड है, ईस्ट साइड पे इसके overseas prime लोकेटेड है। अगर हम बात करें इसके वेस्ट साइड पे तो ओवरसीज़ सेंट्रल लोकेटेड है और चार सौ फीट रोड लोकेटेड है। और अगर हम बात करें साउथ साइड की तो साउथ साइड पे इसके executive block का रिमेनिंग जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं या रिमेनिंग ब्लॉक्स जो हैं वो लोकेटेड है। Again back real time footage और इस समय स्क्रीन पे दोबारा वही एक्सेस वन रोड और जो कलवर्ट का मैं जिक्र कर रहा था, जो दो रोड के एक्सेस वन रोड और चार सौ फीट रोड के दरमियान बनाई गई है, जिससे दो वाटर बॉडीज़ का आपस में एक्सेस हो जाएगा। तो जितनी आप कह लें कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग है, यानी जो बारिश होती है, बारिश के पानी इन रिस्पेक्टिव के वो गली मोहल्लों में होता रहे, यहाँ पे सारा का सारा पानी जो है ऐसी रिजर्वॉयर्स में कनेक्ट किया जाएगा, जिसका आने वाले दिनों में काफ़ी ज़्यादा अच्छा मेंबर्स को फ़ायदा होगा। क्योंकि पिंडी इस्लामाबाद में सबसे ज़्यादा इशू आने वाले दिनों में होगा, फेस करना पड़ेगा मेंबर्स को, वो होगा पानी का इशू। क्योंकि इस्लामाबाद पिंडी की टेरेन ऐसी है कि यहाँ पे पहाड़ी इलाका ज़्यादा है और यहाँ पे मैदानी इलाका कम है, तो इसलिए पानी जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल होगा। स्पेसिफिकली स्मार्ट सिटी जब एक पूरा सिटी बन जाएगा तो यहाँ पर ज़ाहिर से पानी की कंजप्शन उतनी ही ज़्यादा रिक्वायर्ड होगी। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।